नमस्कार, मैं हूं अमित और दोस्तों आज के इस वीडियो हम बात करने वाले हैं टॉप सेवन best smartphones की, जो कि आप खरीद सकते हैं लगभग बीस हज़ार रुपये से नीचे की प्राइस में। दोस्तों हमारी इस लिस्ट में कुछ नए phone भी ऐड हुए हैं और कुछ phones की प्राइसिंग कम हो गई है, तो वहाँ पे भी रैंकिंग चेंज हुई है। तो अगर दोस्तों आपका बजट लगभग पंद्रह हज़ार से लेकर बीस इक्कीस हज़ार रुपये तक का है तो मुझे लगता है कि आपके लिए वीडियो काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल होने वाली है, इसीलिए बने रहिएगा हमारे साथ इस वीडियो में। अब दोस्तों हमेशा की तरह वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको बता दूं कि जिन भी smartphone की हम बात कर रहे हैं आज के इस वीडियो में, ये सभी smartphone हमने यूज़ किए हुए हैं, इन्हें अच्छे से टेस्ट किया हुआ है और यहाँ पे दोस्तों हम रेगुलर अपडेट के बाद भी इन्हें चेक करते हैं। अगर कुछ बग्स या फिर कुछ इशूज़ हमको देखने को मिलते हैं तो वो हमारी रैंकिंग से बाहर हो जाते हैं और इसी की बेसिस पे दोस्तों हम रैंकिंग करते हैं नंबर सेवन टू नंबर वन। और मुझे लगता है कि दोस्तों आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल होने वाला है। वैसे इनके लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में और पिन कमेंट में देखने को मिल जाएंगे ताकि आप उनकी करंट प्राइसिंग और ऑफर को चेक कर सकें। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं अब नंबर सेवन के साथ। और दोस्तों नंबर सेवन पे आता है मोटोरोला की तरफ से Moto G seventy one five G, जिसका प्राइस दोस्तों अब हो गया है पंद्रह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये, जो कि मुझे लगता है दोस्तों काफ़ी अग्रेसिव प्राइसिंग है। जब ये phone लॉन्च हुआ था तब इसका प्राइसिंग था लगभग अट्ठारह हज़ार रुपये। तब वहाँ पे यह phone थोड़ा सा ओवर प्राइस लगता था क्योंकि यह phone आता है एक स्टैंडर्ड सिक्सटी हर्ट्ज के पैनल के साथ में, मतलब यहाँ पर हायर स्क्रीन रिफ्रेश रेट को यूज़ नहीं किया गया है। तो वहाँ पर दोस्तों लगता था कि अट्ठारह उन्नीस हज़ार रुपये खर्च करने के बाद हमें हायर स्क्रीन रिफ्रेश रेट देखने को नहीं मिल रहा है। लेकिन दोस्तों अगर मैं बात कर रहा हूँ अब जिस प्राइस में ये अवेलेबल है लगभग पंद्रह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये की प्राइस में, और वहाँ पर भी आपको बैंक ऑफर मिल जाता है एक हज़ार रुपये का, तो आप इस phone को चौदह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये की प्राइस में ले सकते हैं। तो उस प्राइसिंग के हिसाब से दोस्तों नो डाउट मुझे नहीं लगता कि यहाँ पर कोई भी शिकायत होने वाली है। और वैसे भी यहाँ पर आपको एक सुपर एमोलेड पैनल देखने को मिल जाता है, तो डिस्प्ले क्वालिटी तो नो डाउट बहुत ही अमेजिंग आपको देखने को मिल जाता है और कलर्स वगैरह दोस्तों काफ़ी अच्छे, काफ़ी वाइब्रेंट आपको देखने को मिल जाते हैं। अगर यहाँ पर दोस्तों मैं बात कर रहा हूँ परफॉर्मेंस की तो वो भी आपको अच्छा देखने को मिलेगा क्योंकि यह phone आता है स्नैपड्रैगन सिक्स नाइन्टी फाइव चिपसेट के साथ में। और दोस्तों स्नैपड्रैगन सिक्स नाइन्टी फाइव के साथ में आपको सुपर एमोलेड पैनल देखने को मिल रहा है। वैसे अगर मैं बात कर रहा हूँ दोस्तों इस phone के कैमरा की तो फिफ्टी मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर है दोस्तों, जहाँ पे आपको एट मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड सेंसर भी देखने को मिल जाता है और कैमरा काफ़ी अच्छा परफॉर्म करते हैं, हमने इससे अच्छे से टेस्ट किया है। इसके अलावा अगर मैं बात कर रहा हूँ यूआई की तो वहाँ पे भी इसके पास काफ़ी बड़ा एडवांटेज है क्योंकि यहाँ पर आपको कोई भी ब्लोटवेयर देखने को नहीं मिलता है, कोई भी एड्स वगैरह देखने को मिलते हैं, बिल्कुल क्लीन यूआई एक्सपीरियंस के साथ में आपको ये देखने को मिलने वाला है। Phone का डिज़ाइन दोस्तों अच्छा है, काफ़ी डिसेंट डिज़ाइन के साथ में आपको ये देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आपको पाँच हज़ार एम एच का बैटरी देखने को मिलता है तीस वाट के फास्ट चार्जिंग सपोर्ट के साथ में। ड्यूल स्टोरेज स्पीकर्स दिए गए हैं, यहाँ पर बारह फाइव जी बैंड का सपोर्ट दिया गया है। तो ओवरऑल दोस्तों एक बहुत ही अच्छा डिवाइस है। अगर आपका बजट पंद्रह सोलह हज़ार रुपये है तो मुझे लगता है कि इसके बारे में आपको जरूर सोचना चाहिए। और दोस्तों इसीलिए आता है हमारे लिस्ट में नंबर सेवन की पोजीशन पर। नंबर सिक्स की बात कर रहे हैं दोस्तों तो ये आता है सैमसंग की तरफ से और यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ Samsung Galaxy M thirty three five G की। सत्रह हज़ार नौ सौ निन्यानवे दोस्तों इसका करंट प्राइसिंग होता है, लेकिन यहाँ पर आपको बैंक ऑफर मिल जाता है करीब दो हज़ार पाँच सौ रुपये का आई सी आई सी आई बैंक के कार्ड से, तो करीब पंद्रह हज़ार पाँच सौ रुपये की प्राइस में आप डिवाइस को ले सकते हैं। इसके अलावा कुछ और भी कार्ड्स हैं जहाँ पर आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट देखने को मिल जाता है, मतलब सोलह हज़ार रुपये की प्राइसिंग में आपको ये देखने को मिल जाएगा। तो लगभग साढ़े पंद्रह सोलह हज़ार रुपये की प्राइसिंग में ये डिवाइस ठीक है क्योंकि सबसे पहले तो ये एक फाइव जी डिवाइस है जहाँ पर आपको ट्वेल्व फाइव जी बैंड का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। इसके अलावा दोस्तों अगर मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पे परफॉर्मेंस की तो वो भी आपको काफ़ी अच्छा देखने को मिलेगा एक्सिनोस का ट्वेल्व एटी चिपसेट यहाँ पे दिया गया है, जो कि नो डाउट काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर लेता है दोस्तों। अगर हम बात कर रहे हैं यहाँ पे डिस्प्ले की, तो हालांकि ये टी एफ टी पैनल है, लेकिन ये आपको मिलता है वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ के स्क्रीन रिफ्रेश रेट के साथ में, तो काफ़ी स्मूथ डिस्प्ले था। हालांकि टी एफ टी से आप कंफ्यूज मत होइएगा, यहाँ पर आपको अच्छे कलर्स देखने को मिल जाते हैं, डिस्प्ले क्वालिटी आपको अच्छा देखने को मिलेगा, इतना बुरा डिस्प्ले नहीं है, तो यहाँ पे भी कोई कंफ्यूजन होना नहीं चाहिए। अगर हम बात कर रहे हैं इसके अलावा कैमरा की, तो ये दोस्तों काफ़ी अच्छा आपको देखने को मिलता है। 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर है, इसका प्रैक्टिकल परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा था। सैमसंग phones में हम जानते हैं कि कैमरा काफ़ी अच्छा परफॉर्म करते हैं, तो हाँ दोस्तों इस phone का भी कैमरा नो डाउट बहुत ही अमेजिंग था और यहाँ पर आप कुछ कैमरा सैंपल्स देख भी सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर आपको छः हज़ार एम एच का बैटरी भी देखने को मिल जाता है और यहाँ पर 25 वाट का चार्जिंग सपोर्ट है, हालांकि चार्जर आपको इनबॉक्स देखने को नहीं मिलता है। तो अच्छा खासा phone है दोस्तों, लेकिन जैसा कि मैंने आपको ऑलरेडी बताया लगभग पंद्रह, साढ़े पंद्रह हज़ार, सोलह हज़ार रुपये तक इसका वर्थ है। अट्ठारह हज़ार रुपये मुझे लगता है कि ये थोड़ा सा ओवर प्राइस है, तो आप इसका ध्यान रखिएगा। और ये दोस्तों हमारे लिस्ट में आता है नंबर सिक्स की पोजीशन पर। नंबर फाइव की बात कर रहे हैं दोस्तों, तो ये आता है iQOO की तरफ से। यहाँ पे दोस्तों बात कर रहा हूँ iQOO Z6 5G की, जिसका सिक्स जी बी रैम वेरिएंट वाला ऑप्शन आपको मिलेगा लगभग सोलह हज़ार, सोलह हज़ार पाँच सौ रुपये की प्राइस में। बैंक ऑफर आपको मिल जाएगा करीब एक हज़ार रुपये का, तो साढ़े पंद्रह, सोलह हज़ार रुपये की प्राइसिंग में आप इस डिवाइस को भी ले सकते हैं। काफ़ी अच्छा डिवाइस है दोस्तों। वैसे अगर आप चाहें तो vivo T1 की तरफ भी जा सकते हैं, क्योंकि दोनों ही phones बिल्कुल सेम है। यहाँ पर सिर्फ आपको नाम का डिफरेंस देखने को मिलेगा। vivo T1 आपको मिलेगा फ्लिपकार्ट पे, iQOO Z6 आपको मिलेगा अमेजन पे। प्राइसिंग में यहाँ पर कुछ हज़ार से डेढ़ हज़ार रुपये का डिफरेंस आपको देखने को मिल सकता है। दोनों ही दोस्तों काफ़ी अच्छे डिवाइस हैं। सबसे पहले तो डिज़ाइन आप देख सकते हैं, काफ़ी प्रीमियम डिज़ाइन के साथ में आपको ये देखने को मिलता है। हालांकि पूरा phone पॉलीकार्बन बॉडी से बना है, लेकिन दिखने में ही आपको डिज़ाइन अच्छा देखने को मिलने वाला है। दोनों ही phones आते हैं स्नैपड्रैगन 695 चिपसेट के साथ में, जो कि हम जानते हैं कि पावरफुल चिपसेट है और इस प्राइसिंग के हिसाब से दोस्तों नो डाउट एक बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस आपको देखने को मिल जाता है। बात कर रहा हूं दोस्तों यहाँ पे डिस्प्ले की, तो ये भी आपको मिलता है आईपीएस पैनल के साथ में, फुल एच डी प्लस का रेजोल्यूशन यहाँ पे भी यूज़ किए गए हैं और ये आपको मिलता है एक वाटर ड्रॉप नॉच डिस्प्ले के साथ में, जो कि थोड़ा सा आउटडेटेड लगता है, लेकिन आपको ये वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ के स्क्रीन रिफ्रेश रेट के साथ में देखने को मिल जाएगा। बात कर रहे हैं कैमरा की, तो फिफ्टी मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर है, अच्छी खासी इमेजेस आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती हैं। पाँच हज़ार एम एच का बैटरी है, एटीन वोल्ट के फास्ट चार्जिंग सपोर्ट के साथ में, तो ये भी अच्छा ऑप्शन है दोस्तों। iQOO Z6 की तरफ आप जा सकते हैं, मुझे लगता है कि वो बेटर होगा, क्योंकि दोनों के फीचर्स में तो कोई डिफरेंस नहीं है, लेकिन iQOO Z6 आपको हज़ार से डेढ़ हज़ार रुपये कम प्राइस में मिल जाता है, तो आप इनकी तरफ देख सकते हैं। लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ये दोनों ही phones आते हैं हमारे लिस्ट में नंबर पाँच की पोजीशन पर। नंबर फोर होता है दोस्तों वन प्लस फैंस के लिए। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे बात कर रहा हूँ OnePlus Nord CE 2 Lite की। बीस हज़ार रुपये से नीचे की प्राइस में ये इकलौता phone है वन प्लस की तरफ से, जो कि आपको देखने को मिल जाता है। करीब बीस हज़ार रुपये इसका प्राइसिंग है। बैंक ऑफर या सेल में ये आपको लगभग अट्ठारह साढ़े अट्ठारह हज़ार रुपये की प्राइस में मिल जाएगा। आप चेक कर लीजिएगा। अच्छा डिवाइस है दोस्तों। वन प्लस की तरफ से अगर आप कोई डिवाइस देखना चाहते हैं तो डेफिनेटली मैं आपको इसको रिकमेंड कर सकता हूँ, क्योंकि सबसे पहले दोस्तों ऑक्सीजन ओएस, जिसके लिए वन प्लस को सबसे ज़्यादा पसंद किया जाता है। इसके अलावा अगर मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पे भी परफॉर्मेंस की, तो स्नैपड्रैगन सिक्स नाइन्टी फाइव चिपसेट यहाँ पे भी दिया गया है। अगर मैं बात कर रहा हूँ डिस्प्ले की, तो यहाँ पर भी आपको आईपीएस पैनल देखने को मिल जाता है फुल एच डी प्लस रेजोल्यूशन के साथ में। अच्छी खासी इमेजेस आपको ये दे देगा, लेकिन हाँ यहाँ पर अल्ट्रा वाइड सेंसर यूज़ नहीं किया गया है, तो उस बात का आपको ध्यान रखना होगा।
ओवरऑल phone का डिज़ाइन आपको अच्छा देखने को मिलेगा। ओवरऑल एक बैलेंस phone है और स्पेशली दोस्तों वन प्लस के फैंस के लिए ही ये रिकमेंडेड है, क्योंकि इस प्राइस में आपको दूसरे और ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं दूसरे ब्रांड की तरफ से भी। तो दोस्तों ये आता है हमारे लिस्ट में नंबर फोर की पोजीशन पर। नंबर थ्री की बात कर रहे हैं दोस्तों, तो यहाँ पर एक नहीं बल्कि दो ऑप्शन अवेलेबल हैं। पहला है दोस्तों पोको की तरफ से पोको एक्स फोर प्रो और दूसरा आप इसी का एक अपग्रेड वर्जन कह सकते हैं जो कि है Redmi Note 11 Pro Plus। दोनों ही phones में बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, हालांकि प्राइसिंग का आपको थोड़ा सा डिफरेंस देखने को मिलने वाला है। पोको एक्स फोर प्रो आपको मिलता है लगभग सत्रह साढ़े सत्रह हज़ार रुपये की प्राइसिंग में, जबकि Redmi Note 11 Pro Plus आपको मिलता है लगभग बीस साढ़े बीस हज़ार रुपये की प्राइसिंग में। डिफरेंस यहाँ पर आपको मिलता है दोस्तों कैमरा में 64 मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर आपको मिलता है पोको एक्स फोर प्रो में, जबकि 108 मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर आपको देखने को मिलता है Redmi Note 11 Pro Plus में। बाकी जो सारी चीज़ें हैं वो बिल्कुल सेम है। दोनों ही phones आते हैं स्नैपड्रैगन सिक्स नाइन्टी फाइव चिपसेट के साथ में। दोनों ही phones का डिज़ाइन दोस्तों काफ़ी अच्छा आपको देखने को मिल जाता है। रियर साइड से भी आता है ग्लास बिल्ड के साथ में और थोड़ा सा यूनिक और प्रीमियम डिज़ाइन आपको देखने को मिल जाएगा इस प्राइस रेंज में। डिस्प्ले भी दोस्तों दोनों ही phones का सुपर एमोलेड आपको देखने को मिलने वाला है, जो कि आता है वन ट्वेंटी हर्ट्ज की स्क्रीन रिफ्रेश रेट के साथ में। अगर मैं बात कर रहा हूँ बैटरी की तो पाँच हज़ार एम एच का बैटरी है जो कि सपोर्ट करते हैं सिक्सटी सेवन वाट का फास्ट चार्जिंग। इसके अलावा दोनों ही phones में आपको ड्यूल स्टीरियो स्पीकर देखने को मिल जाते हैं और ये दोनों ही phones काम करते हैं एम आई यू थर्टीन के साथ में। तो दोनों ही दोस्तों अच्छे डिवाइसेस हैं। हालांकि यहाँ पर मैं आपको एक डिस्क्लेमर जरूर देना चाहूँगा कि पोको एक्स फोर प्रो में कुछ यूनिट्स में दिक्कत आ रही थी, हालांकि मेरे यूनिट में तो कोई भी दिक्कत नहीं थी, तो काफ़ी सारे लोग कंप्लेन कर रहे थे पोको एक्स फोर प्रो के लिए। तो अगर आप चाहें तो Redmi Note 11 Pro Plus की तरफ जा सकते हैं। अगर आप एक से दो हज़ार रुपये एक्सटेंड करते हैं, वहाँ पर आपको एक सौ आठ मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर भी देखने को मिल जाता है, तो कैमरा भी थोड़ा सा और बेटर हो जाएगा। ये यहाँ पर मैं सजेस्ट करना चाहूँगा क्योंकि काफ़ी सारी कंप्लेन पोको एक्स फोर प्रो को लेकर आई हैं इंटरनेट पे। हालांकि मेरे यूनिट में कोई भी इश्यूज नहीं थे, मैं इसको अच्छे से काफ़ी समय से यूज़ भी कर रहा हूँ। नंबर दो की बात करते हैं दोस्तों, तो यहाँ पर भी एक नहीं बल्कि आपको दो ऑप्शन देने वाला हूँ। एक होगा परफॉर्मेंस के लिए और दूसरा होने वाला है काफ़ी ज़्यादा बैलेंस phone. जी हाँ दोस्तों, सबसे पहले मैं बात करना चाहूँगा Realme 9 SE की, जो कि आपको मिलता है उन्नीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये की प्राइस में। हालांकि बैंक ऑफर लगा के ये कई बार हमें अट्ठारह साढ़े अठारह हज़ार या फिर उन्नीस हज़ार रुपये की प्राइसिंग में देखने को मिल जाता है। अब दोस्तों इस phone में दिया गया है Snapdragon seven seventy eight G chipset, जो कि हम जानते हैं कि बहुत ही पावरफुल चिपसेट है। इनफैक्ट कई सारे phones ऐसे हैं जो कि पच्चीस हज़ार रुपये की प्राइसिंग में आपको यही चिपसेट देते हैं। तो लगभग अट्ठारह से उन्नीस हज़ार रुपये की प्राइसिंग में मुझे लगता है कि ये नो डाउट बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस आपको देने वाला है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर आपको वन फोर्टी फोर हर्ट्ज का स्क्रीन रिफ्रेश रेट भी देखने को मिल जाता है। तो गेमिंग के लिए तो नो डाउट ये phone बहुत ही अमेजिंग होने वाला है। हालांकि यहाँ पर I P S panel दिया गया है, जो कि इस phone का ड्रॉबैक जरूर हो सकता है, क्योंकि अट्ठारह उन्नीस हज़ार रुपये की प्राइसिंग में आपको एमोलेड पैनल देखने को नहीं मिल रहा है। लेकिन हाँ, I P S panel के साथ में यहाँ पर वन फोर्टी फोर हर्ट्ज का स्क्रीन रिफ्रेश रेट दिया गया है। इसके अलावा दोस्तों इस phone में आपको फोर्टी एट मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर देखने को मिल जाता है। अच्छी खासी इमेजेस आपको देखने को मिल जाएंगी। यहाँ पर अल्ट्रा वाइड सेंसर नहीं है, तो कुछ ना कुछ ड्रॉबैक आपको यहाँ पर जरूर देखने को मिलेगा। लेकिन जैसे कि मैंने आपको कहा कि अगर आपको परफॉर्मेंस के लिए phone चाहिए तो डेफिनेटली ये one of the best phone है।
यहाँ पर बैटरी की बात की जाए तो पाँच हज़ार एम एच का बैटरी है जो कि सपोर्ट करता है थर्टी थ्री वाट का डार्ट चार्जिंग। अगर हम बात कर रहे हैं दोस्तों इसके अलावा एक काफ़ी बैलेंस फ़ोन की, तो वो आता है मोटो जी एटी टू, जो कि मोटोरोला की तरफ से लेटेस्ट लॉन्च है। अब दोस्तों ये काफ़ी बैलेंस फ़ोन है क्योंकि सबसे पहले तो इस फ़ोन का डिस्प्ले क्वालिटी आपको अच्छा देखने को मिलेगा। पी ओलेड डिस्प्ले आपको देखने को मिलता है, टेन बिट डिस्प्ले है और ये आपको मिलता है वन ट्वेंटी एट्स की स्क्रीन रिफ्रेश रेट के साथ में। तो डिस्प्ले क्वालिटी नो डाउट बहुत ही अमेजिंग है मोटो जी एटी टू का। यहाँ पर अगर बात कर रहा हूँ इस फ़ोन के कैमरा की, तो वो भी आपको अच्छे देखने को मिलते हैं। फिफ्टी मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर है। वैसे इमेजेस तो ये काफ़ी अच्छी कैप्चर करता है, लेकिन एक और एडवांटेज है कि ये आपको ओ I S के साथ में देखने को मिल रहा है। और लगभग बीस हज़ार रुपये की प्राइसिंग में दोस्तों कोई भी डिवाइस ऐसा नहीं है जो कि आपको ओ I S का सपोर्ट दे रहा है। लेकिन हाँ, अगर मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पे दोस्तों परफॉर्मेंस की, तो वहाँ पे ये फ़ोन थोड़ा सा पीछे जरूर रह जाता है क्योंकि यह फ़ोन आता है स्नैपड्रैगन सिक्स नाइन्टी फाइव चिपसेट के साथ में, जो कि हम जानते हैं कि पावरफुल तो है, लेकिन यही चिपसेट हमें लगभग पंद्रह सोलह हज़ार रुपये की प्राइसिंग में भी देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पर छोटी सी कमी रह जाती है। तो इसीलिए मैंने आपको दो ऑप्शन दिए हैं कि अगर आपको परफॉर्मेंस वाला फ़ोन चाहिए तो आप Realme 9 SE की तरफ जा सकते हैं, या फिर आपको एक ओवरऑल बैलेंस फ़ोन चाहिए तो फिर आप मोटो जी एटी टू की तरफ जा सकते हैं। यहाँ पर आपको पाँच हज़ार एम एच का बैटरी देखने को मिल जाता है, तैंतीस वाट का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट है, फ़ोन का डिज़ाइन भी काफ़ी अच्छा खासा आपको देखने को मिल जाएगा। तो प्राइसिंग में दोस्तों थोड़ा सा ओवर प्राइस जरूर लगते हैं दोनों ही फ़ोन्स का। सेल वगैरह आए तो आप इन फ़ोन्स को करीब अट्ठारह से उन्नीस हज़ार रुपये मिलेंगे, तो फिर ये ठीक डील हो सकती है। और दोस्तों ये आते हैं हमारे लिस्ट में नंबर दो की पोजीशन पर। और फाइनल दोस्तों बात करते हैं नंबर वन की पोजीशन की, तो दोस्तों ये मोस्ट अंडररेटेड फ़ोन है रिसेंट टाइम का। जी हाँ दोस्तों, यहाँ मैं बात कर रहा हूँ Realme Narzo 50 Pro 5G की, जो कि आपको मिलता है बीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये की प्राइस में। यहाँ पर भी बैंक ऑफर मिल जाता है आपको एक से डेढ़ हज़ार रुपये का, तो बीस हज़ार रुपये से नीचे की प्राइस में तो आप उसको ले सकते हैं। वैसे बीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये की प्राइस के हिसाब से दोस्तों ये काफ़ी अच्छा ऑप्शन है। जो फीचर्स हमें चाहिए होते हैं दोस्तों लगभग बीस हज़ार रुपये की प्राइसिंग में, ये सभी फीचर्स यहाँ पर अवेलेबल हैं। हालांकि कुछ ड्रॉबैक आपको यहाँ पे भी देखने को मिल जाएंगे, लेकिन जिन चीज़ों के लिए हम फ़ोन लेना चाहते हैं वो सारी चीज़ें यहाँ पर अवेलेबल हैं। सबसे पहले दोस्तों आपको बता दूं कि मीडियाटेक का डायमेंसिटी नाइन ट्वेंटी चिपसेट आपको यहाँ पे देखने को मिलता है, जो कि हम जानते हैं कि एक पावरफुल चिपसेट है और यही चिपसेट हमें लगभग चौबीस से पच्चीस हज़ार रुपये की प्राइसिंग में देखने को मिलता है। अभी भी काफ़ी सारे डिवाइसेज ऐसे हैं जो कि इस चिपसेट को आपको लगभग पच्चीस हज़ार रुपये की प्राइसिंग में देते हैं। इसके अलावा दोस्तों बात की जाए फ़ोन के डिस्प्ले की, तो यहाँ पर भी आपको सुपर एमोलेड पैनल देखने को मिल जाता है। नाइन्टी एट्स का स्क्रीन रिफ्रेश रेट यहाँ पे दिया गया है। डिस्प्ले क्वालिटी आपको अच्छा देखने को मिलेगा। एक कंप्लीट मॉडर्न डिस्प्ले आपको देखने को मिलता है। सिक्स पॉइंट फोर इंचेस का स्क्रीन साइज यहाँ पे दिया गया है। इसके अलावा अगर मैं बात कर रहा हूँ दोस्तों कैमरा की, तो यहाँ पर आपको फोर्टी एट मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर देखने को मिलता है। फोर्टी एट मेगापिक्सल को मत जाइएगा, यहाँ पर आपको इमेजेस अच्छी देखने को मिल जाती हैं। यहाँ पर हमें अल्ट्रा वाइड सेंसर भी देखने को मिल जाता है। अगर बात की जाए दोस्तों बैटरी की, तो पाँच हज़ार एम एच का बैटरी है जो कि सपोर्ट करता है थर्टी थ्री वाट का डार्ट चार्जिंग। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर आपको ड्यूल स्टीरियो स्पीकर्स देखने को मिल जाते हैं। ये एक फाइव जी फ़ोन है और एक कंप्लीट पैकेज है दोस्तों। यहाँ पर मुझे नहीं लगता कि कोई भी कमी यहाँ पर छोड़ी गई है। हालांकि जैसे कि यहाँ पर फोर्टी एट मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर है, तो ये कैमरा ओरिएंटेड फ़ोन नहीं है, लेकिन आप परफॉर्मेंस के लिए फ़ोन लेना चाहते हैं तो डेफिनेटली यहाँ पर आपको मीडियाटेक का डायमेंसिटी नाइन ट्वेंटी चिपसेट देखने को मिल रहा है। फ़ोन का डिस्प्ले क्वालिटी आपको अच्छा देखने को मिलेगा।
अगर मैं बात कर रहा हूँ phone के डिज़ाइन की तो वो आपको अच्छा देखने को मिल रहा है। इस phone का हैंड्स ऑन ग्रिप भी आपको काफ़ी अच्छा देखने को मिलेगा। हालांकि पॉलीकार्बोनेट बॉडीज बना है तो बहुत ज़्यादा प्रीमियम नहीं लगता है, लेकिन जो फीचर्स मुझे चाहिए लगभग बीस हज़ार रुपये की प्राइसिंग में वो सभी इस phone में अवेलेबल हैं। तो मेरे हिसाब से दोस्तों ये आता है नंबर वन की पोजीशन पे Realme Narzo 50 Pro 5G। इसके बारे में आप क्या सोचते हैं आप हमें नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। तो दोस्तों ये थे टॉप सेवन best smartphones. वैसे आपको एक बोनस phone और बताने वाला हूँ। यहाँ पर दोस्तों बात करने वाला हूँ iQOO Z6 Pro की। हालांकि इसका प्राइसिंग है तेईस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये, लेकिन काफ़ी बार in fact most of time दोस्तों यहाँ पर हमें तीन हज़ार रुपये का इंस्टेंट डिस्काउंट मिल जाता है आईसीआईसीआई बैंक के कार्ड से या फिर किसी और कार्ड से। तो आप इस phone को करीब बीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये की प्राइस में ले सकते हैं, इक्कीस हज़ार रुपये की प्राइसिंग में ले सकते हैं अगर आपके पास कार्ड है। अगर आप बैंक ऑफर लगा के इस phone को लेना चाहें तो। और लगभग बीस इक्कीस हज़ार रुपये की प्राइसिंग में तो ये नो डाउट एक बहुत ही अमेजिंग डिवाइस बन जाता है, क्योंकि ये आता है स्नैपड्रैगन सेवन सेवेंटी एट जी चिपसेट के साथ में। यहाँ पे सुपर एमोलेड पैनल भी दिया गया है। इस phone में हमें सिक्सटी फोर मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर देखने को मिल जाता है, काफ़ी अच्छा परफॉर्म करता है। इसके अलावा अगर मैं बात कर रहा हूँ दोस्तों यहाँ पर बैटरी की, तो फोर्टी सेवन हंड्रेड एम एच का बैटरी है जो कि सपोर्ट करता है सिक्सटी सेवन वाट का फास्ट चार्जिंग। तो कुल मिलाकर एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन है दोस्तों। हालांकि इस phone में भी कुछ कमियां हैं, जैसे कि एक वाटर ड्रॉप नॉच डिस्प्ले दिया गया है जो कि थोड़ा सा आउटडेट जरूर हो चुका है, लेकिन लगभग बीस इक्कीस हज़ार रुपये की प्राइसिंग में दोस्तों जो फीचर्स हमें देखने को मिल रहे हैं वो डेफिनेटली काफ़ी कमाल के हैं। तो अगर आपको ये बीस इक्कीस हज़ार रुपये की प्राइसिंग मिलता है किसी बैंक ऑफर के बाद में तो आप इस phone की तरफ भी देख सकते हैं। मुझे लगता है कि ये भी काफ़ी कमाल का डिवाइस है। तो कुल मिलाकर दोस्तों ये थे top phone जो कि आप ले सकते हैं लगभग बीस हज़ार रुपये की प्राइसिंग में या फिर उससे नीचे की प्राइसिंग में। मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और ये हमने यहाँ पर जो रैंकिंग की वो भी आपको पसंद आई होगी। लेकिन हाँ, अगर आप हमारी रैंकिंग से एग्री नहीं करते हैं तो वो भी हमें नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं और क्या है आपकी रैंकिंग वो भी लिख दीजिए। तो बस दोस्तों यही था आज के इस वीडियो में। मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। इस वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। अगर आप चाहते हैं ऐसी और वीडियो देखना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। हम आपसे मिलते हैं अगले ऐसी किसी वीडियो में, तब तक के लिए आपके दिन शुभ रहे और आज का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।